इंडिया के तीन Legendary Cars जो अब सड़कों पर नहीं दिखेगी क्योंकि वो cars अभी के टाइम पे डिसकंटिन्यू हो गई है। नंबर थ्री पे आती है मारुति 800। इस कार को मारुति वालों ने साल उन्नीस सौ तिरासी में लॉन्च किया था और ये कार हमारे लिए एक इमोशन थी, लेकिन साल 2014 में इस कार को डिसकंटिन्यू कर दिया। इकतीस साल तक ये कार हमारे साथ थी, लेकिन अफसोस अब नहीं। नंबर टू पे आती है टाटा सुमो। उन्नीस सौ चौरानवे में इस कार को पहली बार लॉन्च किया था, जो कि सफलतापूर्वक बहुत अच्छी साबित हुई थी, लेकिन साल 2019 में इस कार को डिसकंटिन्यू कर दिया और 25 साल तक ये कार हमारे साथ थी। नंबर वन को जानने से पहले अगर आप बजरंगबली के सच्चे भक्त हो तो चैनल को सब्सक्राइब अभी करें और कमेंट में Jai Shree Ram जरूर लिखे और कमेंट वाले ऐप को अभी डाउनलोड करके अपने नंबर से साइन अप करोगे तो आपको बारह सौ रुपए फ्री में मिलेंगे, जिसको आप पेटीएम पे विड्रॉ कर सकते हो और मुझे भी पैसे तुरंत पेटीएम पे मिल गए थे। नंबर वन पे आती है महिंद्रा मेजर। इस लेजेंडरी कार को महिंद्रा वालों ने साल 2004 में लॉन्च किया था, जो कि एक पावरफुल फोर बाई कार थी, लेकिन 2010 में इस कार को डिसकंटिन्यू कर दिया।